नमस्कार नहीं welcome you world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now आज से कुछ महीनों पहले आपको याद होगा कि यूएसए के न्यूज़ पोर्टल ब्लूमबर्ग की तरफ से सबसे पहले एक रिपोर्ट पब्लिश हुई जहां पर यह लिखा था कि हो सकता है कि इंडिया में जो बारह हजार रुपए से कम के चाइनीज स्मार्टफोन्स हैं इनको बैन कर दिया जाए। ये जो रिपोर्ट है बाद में इंडियन मीडिया ने एक्सटेंसिवली कवर करी थी कि पॉसिबिलिटी है, सबने ये बोला था पॉसिबिलिटी है कि शायद ये बारह हजार से कम के जो फोन है ये इंडिया में बैन हो जाए। और कुछ लोगों ने यहाँ पे एक थ्योरी ये भी बना दी कि ये इंडियन कंपनीज के लिए एक ओपन फील्ड बनाई जा रही है, क्योंकि आपको पता होगा जियो फोन्स जो फाइव जी पे चलेंगे ये रिलायंस लॉन्च करने वाला है बारह हजार रुपए से भी कम के प्राइस में आने वाले कुछ महीनों में, मोस्ट प्रॉब्ली दो हज़ार तेईस तक ये कंप्लीटली लॉन्च हो जाएंगे। तो लोगों ने समझा कि यहाँ पर जो ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट है इससे रिलेटेड है, मगर भारत सरकार ने अब ये बात क्लियर कर दी है, क्रिस्टल क्लियर कर दी है कि कोई भी प्लान नहीं है हमारे चाइनीज स्मार्टफोन्स को बैन करने के इन इंडिया। यहां पर आप देख पाओगे no plans to ban sale of Chinese smartphones priced under rupees twelve thousand, ये हमारे IT के मिनिस्टर ऑफ स्टेट ने कहा है। और हमारे मिनिस्टर ऑफ स्टेट IT में है कौन? ये है राजीव चंद्रशेखर। इन्होंने रिसेंटली ये भी एक खुशखबरी दी है कि ताइवानीज और अमेरिकन कंपनीज ने अप्लाई करना स्टार्ट कर दिया है इंडिया में सेमीकंडक्टर्स मैन्युफैक्चर करने के लिए। अब यहां पर आप पूछोगे मगर इंडिया ने ये स्टांस क्यों लिया? इंडिया अगर चाहता तो बैन यहाँ पे कर भी सकता था, क्योंकि जहां तक मैं देख पा रहा था पब्लिक का सपोर्ट काफी हद तक इस स्टेप के पक्ष में था। लोग चाहते थे कि एक बार को इंडियन कंपनी जो है इनको आप ओपन फील्ड दो, बारह हजार से कम के जो फोन की कैटेगरी है वहां से चाइनीज कंपनीज को बाहर निकाल दो। देखिए भारत सरकार ने यहाँ पर Chinese brands Oppo, Vivo, Xiaomi वगैरह जो सारे ब्रांड्स हैं इनको ये कहा है कि हमारा मेन इशू आपके साथ अभी के लिए ये है कि आप जो भी स्मार्टफोन्स इंडिया में बेचते हैं ये आप इंडिया में ही मैन्युफैक्चर करो। उल्टा हम तो ये चाहते हैं कि आप मेक इन इंडिया को इतना सपोर्ट करो कि इंडिया में मैन्युफैक्चर करके बाकी अफ्रीका, यूरोप वगैरह में आप अपने जो फोन्स हैं ये एक्सपोर्ट करो। अब आप यहाँ पर कहोगे मगर हम ऐसा क्यों चाहेंगे, चाइनीज कंपनीज की हेल्प यहाँ पर क्यों चाहेंगे? क्योंकि इंडिया के टारगेट बहुत ज़्यादा बड़े हैं। अभी तक मुझे ये वैसे ये कहूँगा प्रेजेंट गवर्नमेंट की जो अप्रोच है ये लॉन्ग टर्म की है। ये पहली बार है इंडिया में मैं कहूँगा कि जब हम ट्रूली एक लॉन्ग टर्म विजन से देख रहे हैं, हम शॉर्ट टर्म गोल्स के लिए लॉन्ग टर्म में जो इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट हमको चाहिए लगातार टेन परसेंट की, उससे कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहे। अब इंडिया का टारगेट क्या है लॉन्ग टर्म का? लॉन्ग टर्म में हमारा टारगेट ये है कि इलेक्ट्रॉनिक्स की जो प्रोडक्शन है हमारी ये तीन सौ बिलियन डॉलर होनी चाहिए और जो इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स का एक्सपोर्ट है ये होना चाहिए भारत से 120 बिलियन डॉलर्स का।
अभी के लिए सिर्फ प्रोडक्शन की अगर मैं बात करूं, अभी एक्सपोर्ट तो खैर काफी कम है, सिर्फ अगर मैं प्रोडक्शन की बात करूं तो ये भी अभी 76 बिलियन डॉलर है और 2022 आपको पता है कि खत्म होने को आ रहा है, कुछ ही महीनों में 2023 स्टार्ट हो जाएगा। तो जो ये इंडिया का टारगेट है 300 बिलियन डॉलर के इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्शन का, इससे इंडिया अभी बहुत बहुत ज्यादा पीछे है। अभी जो जिस स्पीड से हम आगे बढ़ रहे हैं, 200-250 बिलियन डॉलर भी कर दिया तो भी मैं कहूंगा बहुत बड़ी जीत होगी। तो आज के समय इंडिया अफोर्ड नहीं कर सकता कि चाइनीज कंपनीज को हम बाहर धकेल दे, क्योंकि देखिए 12,000 से कम रुपए के स्मार्टफोन्स इंडिया में बहुत बिकते हैं। इंडिया आप अगर देखो प्रीडोमिनेंटली एक ऐसा देश है जहां पर आम आदमी काफी कम कमाता है। बहुत से लोग हैं इंडिया में जो 12,000 से कम रुपए के स्मार्टफोन्स परचेज करते हैं। तो ऐसे सेगमेंट से अगर हम चाइनीज कंपनीज को बाहर निकाल देते हैं तो वो इंडिया में मैन्युफैक्चर भी ना करते। तो इंडिया का कहना यह है कि चाइनीज स्मार्टफोन्स मेकर टुगेदर इनका जो टोटल रेवेन्यू है इंडिया में 26 बिलियन डॉलर के ऊपर का है, मगर तब भी इंडिया में ये लोग बिल्कुल ना के बराबर मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। टोटल इनकी 12 से लेकर 18% वैल्यू एडिशन की मैन्युफैक्चरिंग होती है in India, which is very very less. हम चाहते हैं कि ये बहुत ज़्यादा बढ़े in the coming few months. पिछले 10 साल में आप अगर देखो तो चाइनीज कंपनीज ने लिटरली इंडिया में लूटाई है, यहाँ पे दब के फोन बेचे, हमारी जो डोमेस्टिक कंपनीज थी इनको किल कर दिया आपने प्राइसेस कम करके। उसके बाद हमने ये भी देखा है कि टैक्स इवेजन भी हुआ है, टैक्स का पैसा बहुत सारा सीधा इंडिया से ये चाइना ले गए। तो भारत सरकार की जो ये एक्सपेक्टेशन है कि ये सब कंपनीज इंडिया में अपनी मैन्युफैक्चरिंग बढ़ाए, ये बहुत ही ज़्यादा मैं कहूँगा नॉर्मल है। और ऐसा नहीं है कि हमारे टारगेट अचीव करने के लिए हम सिर्फ चाइना पे डिपेंड करते हैं। मेन हमारी जो डिपेंडेंस है वो एक्चुअली यूएसए और साउथ कोरिया पे है, क्योंकि आपको पता होगा सैमसंग ऑलरेडी बड़े स्केल पर इंडिया में कर रहा है मैन्युफैक्चरिंग। एप्पल ने तो अपने जो हाई एंड मॉडल प्रोडक्ट्स हैं वो भी इंडिया में मैन्युफैक्चर करने स्टार्ट कर दिए हैं। भारत सरकार को एप्पल से इतनी उम्मीद है, इन्होंने ये कहा है कि आप हर साल ना एवरी सिंगल ईयर 50 बिलियन डॉलर के जो गुड्स हैं, इसमें ना सिर्फ फोन, इनके टैबलेट्स और इनका जो स्मार्टफोन वगैरह जो भी लैपटॉप सब कुछ ये बनाते हैं सब आता है, मगर ऑब्वियसली इसमें जो मेजर चंक है ये इनके आईफोन का रहने वाला है। तो इंडिया की उम्मीद ये है कि एप्पल ही इंडिया में 50 बिलियन डॉलर के गुड्स हर साल बनाया करेगा। तो ये आप कह लीजिए बास्केट है जहां पे हम चाहते हैं कि एप्पल कंट्रीब्यूट करे, चाइनीज कंपनीज का अलग कंट्रीब्यूशन होगा, सैमसंग का कंट्रीब्यूशन होगा। हम किसी भी पार्टी को नाराज करके अपने जो गोल्स हैं इनको अचीव नहीं कर पाएंगे। और भारत सरकार का मानना यह है कि हमारे पास आज के समय इतना रूम है, इंडियन मार्केट इतनी बड़ी है, एक्सपोर्ट पोटेंशियल इतना ज़्यादा है, पीएलआई स्कीम इतनी अच्छी है कि इस मार्केट में जहां पर South Korean, American, Chinese companies हैं, इंडियन कंपनीज भी प्रॉपरली अपना शेयर एक्वायर कर सकती है। तो देखना यहाँ पर बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा कि रिलायंस जियो इतने टफ कंपटीशन में क्या अपनी खुद की एक मार्केट ग्रो कर पाएगा, क्योंकि अगर ऐसा हो पाता है तो it will be nothing short of a market miracle. उस सब के अलावा भी आप अगर देखो तो चाइनीज कंपनीज को ना बैन करने के पीछे एक बड़ा रीजन ये भी हो सकता है कि हम लोग किसी सेगमेंट में मोनोपोली नहीं चाहेंगे, क्योंकि देखो 12,000 से कम रुपए के जो फोन है वहां पे एप्पल तो आता नहीं है ना, सैमसंग कुछ ज्यादा कंपटीशन देता है, सैमसंग के मुश्किल से एक दो मॉडल ही होंगे यहाँ पर। मेन चाइनीज कंपनीज बहुत ज्यादा रेवेन्यू कमाती है इस पर्टिकुलर सेगमेंट में। तो अगर चाइनीज कंपनीज को हम कर देते हैं यहाँ पे रिमूव, तो आप कह लीजिए जियो की मोनोपोली यहाँ पर हो जाएगी, जो कभी भी इंडस्ट्री के लिए ठीक होता नहीं है। कंपटीशन जब रहेगा तो इनोवेशन होगी, नए टाइप के फोन आएंगे और अल्टीमेटली इससे कंज्यूमर को ही फायदा होता है, आम आदमी को ही फायदा होता है। और उसके अलावा हम ये भी भूल नहीं सकते कि भारत में बहुत सारे लोग हैं जो धीरे धीरे लोअर क्लास से लोअर मिडिल क्लास, उसके अलावा मिडिल क्लास की तरफ बढ़ रहे हैं, उनकी सैलरी स्लोली बढ़ रही है, तो उनसे हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि इमीडिएटली वो 20-25 हज़ार के फ़ोन परचेज कर लेंगे। इनिशियली वो 12,000 के फ़ोन ही परचेज करेंगे और उसमें जितनी ऑप्शन उनके पास रहेगी उतना बढ़िया है। और यहाँ पर यह अज्यूम मत कर लेना कि इंडिया अब स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से चाइना पर सॉफ्ट हो जाएगा, क्योंकि इंडिया ने रिसेंटली पहली बार, हिस्ट्री में पहली बार ओपनली ताइवान स्ट्रेट का मेंशन किया है और मिलिट्राइजेशन जो ये वर्ड है ये भी यूज किया है। ये बहुत बड़ी बात है, चाइना ने भी ये बात नोटिस करी है। तो और जगह आप अगर देखो तो चाहे युआन वैंग क्लास का इशू हो, यूएसए के साथ युद्ध अभ्यास करना हो चाइना की बॉर्डर पे, वहां पे हम चाइना पे प्रेशर बना के रखेंगे, मगर हम चाइना के सामने सिंपल डील ये रख रहे हैं, इंडियन मार्केट का एक्सेस चाहिए, हमें जॉब्स दो, हमारे यहाँ फैक्ट्रीज क्रिएट करो, हम ये टॉलरेट नहीं करेंगे कि तुम लोग हमारे यहाँ फोन बेचो उसके बाद पैसा चाइना में ले जाओ और जो जॉब्स हैं ये भी सिर्फ चाइना के पास जाए। We need some major changes. तो यहाँ पर मैं जानना चाहूंगा आपके हिसाब से क्या इंडियन गवर्नमेंट का जो ये निर्णय है ठीक है, या फिर आप मानते हैं कि एक बार चाइनीज कंपनीज को चेतावनी देने के लिए बारह हजार रुपए से कम के जो स्मार्टफोन्स हैं उस सेगमेंट से चाइना को एक बार ब्लॉक कर देते, it would have send a strong message. लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में, मैं जानना चाहूंगा आपका ओपिनियन। और फाइनली आप सब लोगों के लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, Unacademy की जो 20% डिस्काउंट सेल है ये कुछ ही दिनों के लिए फिर से एक्टिव हुई है। अगली बार ये मोस्ट प्रॉब्ली एक महीने बाद ही एक्टिव होगी, it will take a very long time. तो सभी कोर्सेज पर, चाहे एसएससी, यूपीएससी, बैंक, सभी कोर्सेज पर फ्लैट 20% डिस्काउंट चल रहा है। तो लेट्स से फॉर एग्जांपल आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर यूपीएससी, तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको मिलेगी ये पिन कमेंट, यहाँ पे करो यूपीएससी के लिंक पर क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाओगे यूपीएससी का कोर्स फ्रॉम Unacademy. और यहाँ पे आप देख पाओगे जो प्राइसेस लिखे हैं ना यहाँ पर, फॉर एग्जांपल लेट्स से आपको 36 महीने का जो कोर्स है ये परचेज करना है, अभी आप कॉलेज स्टूडेंट हो, टाइम है एक दो साल का, आराम से आप रुक कर प्रिपेयर कर सकते हैं फॉर यूपीएससी। तो अगर आप 36 महीने का कोर्स परचेज करना चाहते हैं, जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये पे करने की जरूरत नहीं है, सिंपली यहाँ पर कोड डालिए PD10 and the prices will start falling और सिर्फ 2397 रुपीज पर मंथ में आप यूपीएससी की तैयारी कर सकते हैं while sitting at your home through Unacademy. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.